हेलो दोस्तों, कुछ समय पहले मैंने APSU से अपनी पीजी की Degree मंगाई थी और उसका वीडियो जब वो आ गई तो उसका वीडियो मैंने डाला था। तो कल उस पर भाई कमेंट आया कि भाई इसका प्रोसेस बता दीजिए कैसे अप्लाई अप्लाई करते हैं। तो पीजी का हो चाहे यूजी का हो, Degree मंगाने का तरीका सेम ही है, तो वही मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई आप खुद से कर सकते हो या एमपी ऑनलाइन के जो भी केंद्र बने हैं वहाँ जाके आप कर सकते हो। अगर आपको खुद से करना है तो इसी वीडियो में आगे मैं आपको बता दूंगा, दिखा दूंगा कि कैसे अप्लाई करते हैं। तो जब सबसे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा तो उसमें फ़ीस भी लेते हैं लोग। फ़ीस सोलह, मतलब अर्जेंट फ़ीस सोलह सौ रुपये है और नॉर्मल फ़ीस आठ सौ रुपये है। अर्जेंट का मतलब क्या है कि जब मार्कशीट आपकी आती है, जिस डेट में मार्कशीट लिखा होता है मार्कशीट में डेट, उससे अगर छः महीने के भीतर आपको Degree चाहिए तो वो अर्जेंट वो लोग कंसीडर करते हैं। अगर छः महीने के बाद चाहिए तो नॉर्मल, तो नॉर्मल के लिए आठ सौ और अर्जेंट के लिए सोलह सौ रुपये। और बाकी कियोस्क में आप जाएंगे तो वो कियोस्क वाला जो आपसे पचास सौ रुपये जो भी लेता हो, ऑनलाइन आप खुद से करेंगे तो उसमें एक रुपये नहीं लगना है। फिर जब आप ऑनलाइन अप्लाई कर लेंगे तो उसका एक रिसीट मिलेगा, मतलब उससे एक प्रिंट निकलेगा, उसको आपको रख लेना है ध्यान से, ठीक है। और ये बात ध्यान रखनी है कि आपको फिर university जाना होगा, university जाना ही होगा, क्योंकि मैं, मैं खुद पता किया था अपने दोस्तों से, उनसे ट्राई किया था कि भाई मैं फॉर्म तो भर लिया था और मैं ट्राई किया कि भाई कोई और जाके करा दे तो वो हो नहीं पाया था, तो मतलब फिर मुझे खुद ही जाना पड़ा था। तो आपको खुद से जाना होगा और वो अपना रिसीट लेके जाना होगा और वहाँ पे जो है फर्स्ट फ्लोर पे आप जाएंगे अपना रिसीट लेके, तो वहाँ एक व्यक्ति बैठे होंगे, वो आपका वो फॉर्म देखेंगे, उसको स्कैन स्कैन करते हैं वो लोग और उसे वेरीफाई करते हैं कि आपका डिटेल क्या है और जो है फीस उस जमा कर दिए हैं और वेरीफाई लिख के वो आपको दे देंगे वो फॉर्म। फिर आपको उसको ग्राउंड फ्लोर पर ले जाना है, वहाँ पर एक ऑफिस बना है उसमें आप दे देंगे, तो वहाँ पर वो बस आपका एड्रेस वड्रेस जो है चेक करते हैं और आप वहाँ जमा करके चले आएंगे, तो कुछ समय बाद वो आपको स्पीड पोस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस है। और मेरे साथ क्या हुआ था कि मैंने, मुझे ये पता नहीं था कि वहाँ जाना होता है, तो मैं ऑनलाइन तो अप्लाई कर दिया, अब मैं बैठा रहा और ऑनलाइन अप्लाई करके बैठा रहा, वो आ ही नहीं रहा है। तो मैं एक दोस्त से पता करवाया भाई पता करो क्या हुआ, मेरा आ क्यों नहीं रहा है। तो बताया भैया वहाँ पे जमा करना होगा आपको। तो मैं कई कुछ महीनों बाद मैं फिर जो है वहाँ लेके गया जमा करने, तब तक फ़ीस भी थोड़ा बढ़ गई थी, जो ये बड़ी वाली फ़ीस है, पहले छः सौ रुपये थी, मैंने नॉर्मल में ही अप्लाई किया था। तो अगर आप university जा रहे हो तो university के पास भी एकदम उसके गेट पे भी कई सारे ऑनलाइन वाले लगाए हुए हैं, तो अगर आपको खुद से नहीं बनना है तो वहीं पे जाके भरा लो, कुछ नहीं चाहिए, आपका रोल नंबर चाहिए, एनरोलमेंट नंबर चाहिए, और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे क्या क्या चाहिए। तो ये सब डिटेल्स चाहिए, अपना आधार उधार ले लेना और बाकी और कुछ नहीं चाहिए। तो इस तरह से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें समस्या यही है ना कि फीस, फीस बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। मैं यूजी यूजी की Degree अपनी लिया हूँ तो उसमें सौ पचास रुपये का खर्चा लगता है फॉर्म वॉर्म भरने का जो लगता है। अब यहाँ बताइए सोलह सौ रुपये, आठ सौ रुपये, वो भी university जाना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं कि ऑनलाइन अप्लाई कर दिया तो भेज दे रहे, वहाँ जाओ। अब कोई बंदा जाए आएगा उसका दो तीन सौ रुपये खर्चा हो गया, तो भाई इतना फीस तो दे ही रहे हैं, ऊपर से Degree भी देने का इतना पैसा, तो ठीक है, अपने अपनी university का है। तो चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ कि कैसे आप खुद से ऑनलाइन क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको क्या कर रहा हूँ, स्क्रीन पर ले चल रहा हूँ।
तो आपको अपने ब्राउज़र में APSU को सर्च कर लेना है। APSU सर्च करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक कर लेना है। ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद इस पेज पर देखेंगे MP online web services है, उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। इसमें सर्विसेज वाले पे क्लिक कर लेना है आपको। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा, उसको स्क्रॉल करके नीचे करते जाइएगा। नीचे करेंगे तो Degree वाला एक सेक्शन आएगा, अभी दिखाता हूँ मैं आपको। तो वहाँ पे अप्लाई Degree है, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो पेज खुल के आएगा। इस पेज पे आपको ऑनलाइन सेलेक्ट कर लेना है और अपने डिटेल्स डाल देने हैं। उसके बाद जो है आवेदन का प्रकार पे सेलेक्ट करना है और डिक्लेरेशन पे क्लिक करके कैप्चा वगैरह डाल के सर्च कर दीजिएगा। और उसके बाद फिर आपको एड्रेस वगैरह डालना होगा, फीस पेमेंट करके उसका रिसीट डाउनलोड कर लीजिएगा। वो रिसीट अपने पास ज़रूर रखिएगा, उसी को ले जाना है आपको university में। इसमें जब क्लिक कर, अभी यहाँ पे देखिए 600 1200 लिखा है, लेकिन जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से 800 1600 दिख रहा है, ठीक है। तो ये रिसीट इस।